आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो एवरीवन तो हमारा प्रश्न है, निम्न का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। हमें क्या करना है? नीचे दिए गए शब्द का संक्षिप्त वर्णन करना है, जो है बहुरूपता। क्या है? बहुरूपता का संक्षिप्त वर्णन करना है। ठीक है तो देखिए, अगर हम बात करें बहुरूपता की, ठीक है, उत्तर जान लेते हैं इस प्रश्न का। और हम बात कर रहे हैं किसकी? बहुरूपता की, जिसको पॉलीमॉर्फिज्म भी कहते हैं अंग्रेज़ी में, ठीक है। तो देखिए, बहुरूपता क्या होती है? जब एक ही प्रजाति में, किसमें? एक ही प्रजाति में दो या दो या दो से अधिक जीवों के दो या दो से अधिक रूप मिलते हैं या दिखते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं? बहुरूपता कहते हैं, पॉलीमॉर्फिज्म कहते हैं, ठीक है। अब बात करें कि दो या दो से अधिक रूप से क्या तात्पर्य है, ठीक है। तो देखिए, इसको हम समझेंगे एक उदाहरण से। वो उदाहरण कौन सा है हमारा? मधुमक्खी। क्या है? जो मधुमक्खी होती है, ठीक है। देखिए, मधुमक्खी में तीन तरीके की मधुमक्खियां पाई जाती हैं एक ही प्रजाति में। कौन कौन सी? एक होती है रानी मक्खी। कौन सी? रानी मक्खी। जो दूसरे तरह के होते हैं वो होते हैं नर मक्खी। कौन से? नर मक्खी होते हैं। और जो तीसरे होते हैं वो होते हैं श्रमिक। कौन से? श्रमिक। और इस नर मक्खी को ड्रोन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ड्रोन। तो ये देखिए, तीन तरीके के रूप हमें मिल रहे हैं, क्योंकि जो रानी मक्खी होती है उसका कार्य क्या होता है? सिर्फ अंडे देना, ठीक है। क्या देना? अंडे देना। जो नर मक्खी या ड्रोन मक्खी होता है उसका कार्य क्या होता है? उसका काम होता है रानी के गर्भाधारण का, ठीक है। रानी में जो गर्भाधारण होता है वो नर मक्खी के द्वारा होता है, ठीक है। और जो श्रमिक मक्खी होती हैं इनका कार्य क्या होता है कि ये छत्ते भी बनाते हैं। क्या करते हैं? छत्ते बनाने का कार्य करते हैं। उसके साथ साथ शहद भी बनाते हैं, ठीक है, शहद बनाने का भी। और रानी द्वारा दिए गए अंडों की ये देखभाल भी करते हैं। क्या करते हैं? अंडों की देखभाल का भी कार्य करते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार देखिए, एक ही प्रजाति में तीन रूप हमें देखने को मिले। इसी को हम क्या कहते हैं? बहुरूपता कहते हैं। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज़्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।